टीव इंडस्ट्री में काम करने वाली एक्ट्रिस जब परदे पर अपना बहु वाला रोल प्ले करती हैं तो उनको देखकर आपको लगता होगा कि ये कितना ही पड़ी होगी 12 के बाद ही पड़ाई छोड ये एक्टिंग इंडस्ट्री में आ गई होगी लेकिन आपको बता दे कि टीवी की वो बहुए बहुत पड़ी लिखी हैं उन्होंने 12 तो पास की ही साथ ही अलग-अलग कोर्स और डिग्री हासिल की है जिसके बारे में अगर आप भी जानेंगे तो आप भी हैरान हो जाएंगे तो आईए जानते हैं एक्ट्रिस की एजुकेशन के बारे में नमबर एक शाहिन दोशी पंड्या स्टोर की संसकारी बहु बनकर शाहिनी दोशी लोगों के दिल जीत रही है लेकिन अगर बात करें इनकी एजुकेशन कॉलिफिकेशन के बार आपको जानकर हैरानी होगी कि सीरियल में अंग्रेजी की छोटी छोटी बातों में गलती करने वाली अंगुली भावी और शुवांगी अत्रे ने असल जिंदगी में MBA किया हुआ है इन्होंने इंदोर की इनिवर्सिटी से MBA में डिग्री हासिल की है सीरियल गुम है किसी के प्यार में की पाखी यानि की एश्वर्य शर्मा ने 36 गर्ण युनिवर्सिटी से electronic एवम communication में डिग्री हासिल की है जिससे bachelor of technology की डिग्री भी कहा जाता है वैसे हैना काफी हैरान करने वाली इनकी education सही बनकर लोगों के दिलों को जीतने वाली आईशा शर्मा की education qualification की बारे में बात करें तो आपको बता दे कि आपकी ये प्यारी बहू पेशे से एक actress के साथ साथ lawyer भी है जिन्होंने LLV की डिग्री हासिल की है जिसके होते हुए भी आज ये acting industry में काम कर रही है इमली सीरियल में अनपर इमली का किरदार निभाने वाली अभी नीतरी सुम्बल तौकीर भी पड़ी लिखी है आपको बता दे कि इन्होंने अपनी 12 पास आउट की है जिसके बात अपना वक्त ना गबाते हुए इन्होंने मोनिका वर्मा acting academy से acting सीखकर अपने career की रूपाली गंगुली अनुपमा सीरियल में टूटी फूटी अंग्रेजी और सौरी को सूरी सूरी बोलने वाली रूपाली गंगुली रियल लाइफ में विप्रीत असल जिन्दगी में काफी बड़ी लिखी है आप यकीन नहीं करेंगे कि इन्होंने होटल मैनेजमेंट का कोर्स कर इसकी डिगरी हासिल की है तो दोस्तों आपको इन में से किस अभी नेत्री की अजुकेशन कौलिफिकेशन के बारे में जानकर सबसे जादा हैरानी हुई आप हमें उनका नाम कमेंट करके जरूर बताएं साथी टीवी से जुड़ी ऐसी खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले